चलिए आज का जो हमारा वीडियो है ये कुछ वैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर है जो कि जो हमारे स्टेट गवर्नमेंट के जो एग्ज़ाम होते हैं lab technician के या लैब असिस्टेंट के, तो उसमें ये सारे क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं। तो ये क्वेश्चन जो है हमारे एक मित्र ने मुझे भेजा है और इसके लिए विनय भाई का बहुत बहुत धन्यवाद। उन्होंने आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे क्वेश्चन सेलेक्ट करके उन्होंने भेजे हैं। तो चलिए इस पूरे सीरीज में जितने क्वेश्चन हैं उसको देख लेते हैं। Question number first, dash is an Australia antigen. अब पूछा जा रहा है जो दिए गए ऑप्शन है इसमें से ऑस्ट्रेलिया एंटीजन किसको कहते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B H B S A G. ठीक है, इसको ऑस्ट्रेलिया एंटीजन भी कहते हैं एच बी एस ए जी को, और एक सरफेस एंटीजन है जो हेपेटाइटिस बी वायरस का। ठीक है, हेपेटाइटिस बी वायरस जो होता है उसमें सरफेस एंटीजन क्या होगा, तो एच बी एस ए जी। ठीक है, ये इसके जो प्रेजेंस होगा ये इंडिकेट करता है कि hepatitis B infection currently present है बॉडी के अंदर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number two, full form of F N A C. F N A C का जो फुल फॉर्म होगा वो क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, fine needle aspiration cytology. ठीक है, तो फाइन नीडल एस्पायरेशन साइटोलॉजी इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ये एक मतलब rapid reliable safe diagnostic procedure है जो कि सेलुलर सैंपल्स को ऑब्टेन करने में इसका इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, इसके लिए 23 से 27 गॉज के नीडल का इस्तेमाल किया जाता है, यानी बहुत थिन नीडल का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो उसके हेल्प से जो होता है लीजन से जो सैंपल्स होते हैं सेलुलर सैंपल्स उसको कलेक्ट किया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number three, example of gram positive cocci. जो ग्राम पॉजिटिव कोकाई का एग्जाम्पल पूछा जा रहा है, काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी स्टेफाइलोकोकस। ठीक है, स्टेफाइलोकोकस जो है ये ग्राम पॉजिटिव कोकाई है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number four, expand the term ELISA. ELISA के टर्म को एक्सपेंड करने के लिए बोला जा रहा है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option C, enzyme linked immunosorbent assay. ठीक है, इसका इस्तेमाल किया जाता है मेनली जो एड्स होता है उसके डिटेक्शन के लिए। यानी यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे जो होता है ये एंटीबॉडी को डिटेक्ट करता है, जो ब्लड में एंटीबॉडीज प्रेजेंट होंगे उसको ये डिटेक्ट करेगा। ठीक है, यानी आपको पता है कि एंटीबॉडी जो होता है कब प्रोड्यूस होता है, जब कोई एंटीजन जो होता है उसके अगेंस्ट में ये एंटीबॉडी हमारे बॉडी में प्रोड्यूस होता है और उसको ये डिटेक्ट करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Question number five, platelets are stored at. आपको पूछा जाए जो प्लेटलेट्स होते हैं उसको स्टोर करते हैं, कितने टेम्परेचर पे स्टोर करते हैं, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 22 टू 24 डिग्री सेल्सियस। यदि यहाँ पे कई बार ऑप्शन में आपको 20 टू 24 भी होंगे तो वो भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो होता है ये कलेक्शन के पाँच दिन बाद तक ये जो है उसको अच्छे तरीके से हम उसको स्टोर कर सकते हैं इस टेम्परेचर पे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number six, diluting fluid used for RBC counting. RBC counting के लिए जो डाइल्यूटिंग फ्लूइड होता है वो कौन सा होगा, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए डैसियस फ्लूइड। जो डैसियस फ्लूइड होते हैं उसका इस्तेमाल किया जाता है आरबीसी काउंटिंग के लिए। ठीक है, ये आपको याद रखने हैं। और उसमें यदि मेथड पूछा जाता है कि डैसियस डाइल्यूटिंग फ्लूइड का इस्तेमाल करके जो माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन हम करते हैं आरबीसी काउंटिंग के लिए, तो वो किस मेथड के द्वारा, तो हेमोसाइटोमेट्री। जो हेमोसाइटोमेट्री जो होता है इसका इस्तेमाल करके हम लोग आरबीसी को काउंट करते हैं। ठीक है, टर्क्स फ्लूइड के बारे में तो पता है आपको कि इसका इस्तेमाल हम लोग डब्ल्यूबीसी काउंट के लिए करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number seven, preservatives used in ABD antisera. आपने अभी तक तो ब्लड को प्रिजर्व करते हुए देखा था कि ब्लड को प्रिजर्व करते हैं, उसके लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं अलग अलग टाइप के एंटीकोगुलेंट का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यहाँ पे जो एंटी एबीडी एंटीसीरा है जिसका इस्तेमाल किया जाता है ब्लड के ग्रुप को पता लगाने के लिए, तो यहाँ पे एबीडी एंटीसीरा को प्रिजर्व करने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करेंगे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 0.1% सोडियम एजाइड। ठीक है, आपको याद रखना है कि सोडियम एजाइड का इस्तेमाल किया जाता है प्रिजर्वेटिव के रूप में एबीडी एंटीसीरा को प्रिजर्व करने के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। और ये एक बात और, यदि आपको ये पूछा जाए कि कितने साल तक ये स्टेबल रहेगा, कितने साल तक इसको प्रिजर्व अच्छे तरीके से कर सकता है ये, तो दो साल तक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number eight, LJ medium is used for cultivation of. LJ medium का इस्तेमाल करते हैं कल्टीवेशन के लिए, तो किसके कल्टीवेशन के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा option B mycobacterium tuberculosis. Mycobacterium tuberculosis को कल्टीवेट करने के लिए एलजे मीडियम का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number nine, which is the infective form of malarial parasite. Malarial parasite का इन्फेक्टिव फॉर्म पूछा जा रहा है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी स्पोरोजाइट। ठीक है, स्पोरोजाइट जो है वो इन्फेक्टिव फॉर्म है मलेरियल पैरासाइट का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number ten, VDRL is used for the diagnosis of. VDRL का इस्तेमाल किया जाता है किसके diagnosis के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सिफिलिस। ठीक है, सिफिलिस जो है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है, तो इसके डायग्नोज करने के लिए, इसको पता लगाने के लिए हम लोग वीडीआरएल टेस्ट करते हैं, ठीक है। कई बार वीडीआरएल का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है venereal disease research laboratory test, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number 11, thyroid gland secrete dash hormone. आपको पूछा जाए थायराइड ग्लैंड है वो कौन से हार्मोन को सेक्रीट करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी टी थ्री। अब टी थ्री यहाँ पे यदि टी फोर होता तो टी थ्री टी फोर दोनों हो जाता, क्योंकि टी थ्री और टी फोर दोनों हार्मोन को ये सेक्रीट करता है, ठीक है। ये टी थ्री के यदि दूसरे नाम को बारे में बात करें तो इसका हो जाएगा ट्राईआइडोथायरोनिन, ठीक है। ट्राईआइडोथायरोनिन जो है ये हार्मोन जो होगा उसको टी थ्री बोलते हैं, और टी फोर जो होता है थायरोक्सिन हार्मोन होता है, ठीक है। टी एस एच जो है ये थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, ये पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा सेक्रीट होता है। तो ये जो हमारे यदि हम बात करें थायराइड हार्मोन्स के बारे में, तो ये जब ज़रूरत होता है तो ये जो थायराइड ग्लैंड्स होते हैं वो इसको सेक्रीट करते हैं। ऐसे स्टोर भी जो होता है वो थायराइड ग्लैंड में ही ये हार्मोन्स होते हैं, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी ग्लैंड ये दोनों जो हैं ये ब्रेन में लोकेटेड होते हैं और ये हेल्प करते हैं थायराइड ग्लैंड्स के फंक्शन को कंट्रोल करने में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 12, the specific gravity of urine is determined by using. जो स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है यूरिन का उसको डिटरमाइन किया जाता है, किसके द्वारा डिटरमाइन किया जाता है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यूरिनोमीटर, ठीक है। यूरिनोमीटर के द्वारा हम इसका इस्तेमाल करके हम लोग स्पेसिफिक ग्रेविटी यूरिन के डिटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यदि हम नॉर्मल रेंज के बारे में बात करें कि यूरिन के स्पेसिफिक ग्रेविटी का नॉर्मल रेंज कितना है, तो 1.005 टू 1.030 ये इसका नॉर्मल रेंज है, ठीक है। ये, ये भी बताता है कि ये टेस्ट हेल्प करेगा इस बात को एवैल्यूएट करने के लिए जो बॉडी वाटर बैलेंस है वो कितना है या यूरिन कॉन्सेंट्रेशन है वो कितना है, उसको ये बताएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number 13, dash class of immunoglobulin mediated allergic response. यानी एलर्जी के कंडीशन में कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन जो होता है वो एक्टिव हो जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आईजीई, ठीक है। यानी एलर्जिक कंडीशन में आईजीई एंटीबॉडी जो होता है बॉडी में दिखना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये एक मार्कर है जो बताता है कि आपकी बॉडी में जो है वो एलर्जी की वजह से जो है कोई प्रॉब्लम यदि क्रिएट हो रहा है तो एलर्जी की वजह से हो रहा है, ठीक है। तो एलर्जिक रिस्पॉन्स में कौन सा मीडिएटेड होगा, तो IgE. Question number 14, dash immunoglobulin provide immunity against bacteria and virus. Bacteria और वायरस के अगेंस्ट जो इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आईजीएम, ठीक है। आपको याद रखना है आईजीएम एंटीबॉडी जो होता है वो इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है अगेंस्ट बैक्टीरिया एंड वायरस, यानी बैक्टीरिया और वायरस के अगेंस्ट जो होगा वो आपको इम्यूनिटी प्रोवाइड करेगा।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन और ये आज का आखिरी क्वेश्चन है, उसको देख लेते हैं। Question number 15, which of the following is the largest immunoglobulin. आपको पूछा जा रहा है जो दिए गए ऑप्शन है उसमें से जो लार्जेस्ट इम्यूनोग्लोबुलिन होगा वो कौन सा होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आईजीएम। ठीक है, जो आईजीएम एंटीबॉडी होता है वो सबसे लार्जेस्ट एंटीबॉडी होता है और ये ब्लड में और लिम्फ फ्लूइड दोनों में पाया जाता है। ठीक है, और ये फर्स्ट टाइप ऑफ एंटीबॉडी है जो कि इन्फेक्शन के रिस्पॉन्स में तैयार होता है। ठीक है, चलिए अब इतना ही रहने देते हैं आज के लिए। नेक्स्ट वीडियो में और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।